bollywood के संजू बाबा यानी कि sanjay dutt के फैंस के लिए एक बुरी खबर है। sanjay dutt फेफड़ों के कैंसर से जूझ रहे हैं। उन्हें तीसरे स्टेज का एडवांस कैंसर है। रिपोर्ट्स की माने तो अपने इलाज के लिए अमेरिका जा सकते हैं। हालांकि इस मामले में sanjay dutt की तरफ से कोई बयान नहीं आया है और उनका परिवार कल इस बारे में घोषणा करेगा। छाती में दर्द और सांस लेने में दिक्कत की शिकायत के बाद उन्हें आठ अगस्त को mumbai के lilavati hospital में भर्ती करवाया गया था। वहां उनका covid 19 टेस्ट हुआ, जिसके रिपोर्ट्स निगेटिव आए। दो दिन अस्पताल में गुजारने के बाद sanjay dutt दस अगस्त को डिस्चार्ज होकर अपने घर लौट आए। अस्पताल से वापस लौटने के बाद से ही उन्होंने घोषणा कर दी है कि वो पूरे तरीके से ठीक नहीं है और उन्हें मेडिकल ट्रीटमेंट की ज़रूरत है। उन्होंने इसके बाद एक सोशल मीडिया पोस्ट के सहारे बताया कि वो काम से कुछ समय के लिए ब्रेक ले रहे हैं। उन्होंने इंस्टाग्राम पोस्ट में लिखा कि दोस्तों, मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए मैं शॉर्ट ब्रेक ले रहा हूँ। मेरे दोस्त और परिवार के लोग मेरे साथ हैं और मैं चाहता हूँ कि मेरे चाहने वाले परेशान ना हों और बेकार की कयासबाजी भी ना करें। आप लोगों के प्यार और दुआओं के साथ मैं जल्द ही लौटूंगा। वर्क फ्रंट की बात करें तो sanjay dutt काफ़ी बिजी हैं। फिल्म सड़क टू में वो आलिया भट्ट और आदित्य रॉय कपूर के साथ नजर आने वाले हैं। इसके अलावा उनकी फिल्म टोरबाज भी कुछ समय बाद रिलीज होने जा रही है। वहीं के जी एफ पार्ट टू में एक्टर यश के साथ वो नजर आएंगे। हाल ही में sanjay dutt ने के जी एफ पार्ट टू से जुड़ा लुक भी रिलीज किया है, जिसमें संजय के लुक की काफी तारीफ हुई थी। इसके अलावा वो अजय देवगन के साथ भी एक फिल्म कर रहे हैं। sanjay dutt के फैंस इस खबर के वायरल होते ही सोशल मीडिया पर उनकी सलामती की दुआ मांग रहे हैं। हम भी उम्मीद करते हैं कि संजू बाबा जल्दी ठीक हो जाएं। A N P news room की रिपोर्ट।